फिर आती है पीरियड्स की बात। कई चीज़ तो परंपरागत चल रही है हमारे यहाँ, हम इसको नहीं छुए, हम मोबाइल फोन नहीं छुए, हम बुक नहीं छुए, हम ये नहीं छुए, हम वो नहीं छुए। सेम वही कॉन्सेप्ट है। जाओ, कहाँ से शुरू हुआ ये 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 प्रथा? पहले गांव में जब होती थी लेडीज, तो इतनी, जैसे आज मॉडर्न डे में कौन पैड्स आ गए, ऐसे तो था नहीं। आज तो औरतें नौकरी पर जा रही है ना, चाहे जैसी भी स्थिति हो उनकी, कर रही है, नौकरी कर रही है, घर संभाल रही, सब कर रही है। पहले ऐसा नहीं होता था, उनको पहले बाहर ही बिठा दिया जाता था, और रीजन था उसका बिठाने का, गांव में इतना काम, इतना काम औरतों को है, तो वो तीन चार पांच दिन उन औरतों को रेस्ट मिलता था। एक तो शरीर में इतना कुछ हो रहा है, फिर मन इतना, हार्मोनल चेंजेस हर महीने इतना है औरतों को, हार्मोन चेंज की वजह से चिड़चिड़ापन, रोना, सूजन, दर्द, वो सब उसके बॉडी में हो रहा है। छोटी लड़की है अगर चौदह पंद्रह आठ नौ साल की लड़की, पहले तो नौ साल में, मेरी दादी का तो नौ साल में शादी हो गया था, उतनी छोटी लड़की आती है दस बारह साल में अगर शुरू हो गया मासिक, तो कितना पेन से वो लड़की गुजरती है, पंद्रह बारह साल सोलह साल। तो वो लड़की को बोलो अब तू चूल्हा भी संभाल ले, अब तू खेत में भी जाके काम करके आ जा, अब तू बर्तन भी धो ले, अब तू गाय को भी देख ले, तू सब भी देख ले, और तू अपनी बॉडी को भी संभाल ले, और चल लड़की चक्कर खा के गिर जाएगी। तो उसको बोलते थे भैया तू आराम कर, पांच दिन तू आराम कर, छुट्टी ले। और तुझे उस समय इतना कहीं भी जब चौके में जा रहे थे चौका गंदा नहीं करना चाहिए, कहीं बैठ गई लड़की, कहीं कुछ आ गया खून का मार्क और नहीं, गंदा नहीं होना चाहिए चौका, तो तू अपनी जगह जगह बैठ, कोई तकलीफ नहीं, बाकी लोग संभाल लेंगे किचन। वो आराम दिया जाता था। अब उसको लोगों ने पवित्र या पवित्र से लगा दिया, तो अब भगवान का नाम मत लो। किसने कहा तुमसे? ये जो हो रहा है शरीर का हो रहा है, आत्मा को कोई शुद्धि अशुद्धि नहीं लगती, शरीर अपना काम कर रहा है। हर हाल में भगवान का नाम लेना है। चैतन्य महाप्रभु की, चैतन्य महाप्रभु हमेशा ही नाम लेते थे, हरे कृष्ण महामंत्र करते थे। केवल जब शौच के समय जाते थे तो एक बार ऐसा हुआ, मुझे याद नहीं आ रहा किससे उनकी बात हो रही थी, शौच के समय गए तो उस समय पे उन्होंने नाम नहीं लिया, तो कोई उनके साथ था, मुझे उनका नाम नहीं याद आ रहा, उन्होंने कहा आपने अभी नाम क्यों नहीं लिया, है शौच का समय है ना, अशुद्ध हो जाएंगे तो, ऐसे चैतन्य महाप्रभु कह रहे। तो उन्होंने, उनके शायद गुरु ही थे उनको, उन्होंने कहा नहीं, शौच के समय ही जहाँ प्राण निकलना हो तो, तो अभी ये जो मैंने बताया ना, टॉयलेट में गए और टॉयलेट में ही प्राण निकल गया।
तो उस समय पर भी कोई अशुद्धि नहीं है कि हर हाल में भगवान का नाम लेना है, हर हाल में, कोई शुद्धि कोई अशुद्धि कुछ नहीं। फिर वो बोलते हैं कि जैसे कुछ लोग बोलेंगे ना कि माला मत छुओ, चाहे मंदिर को मत छुओ, ये एक है नियम। अगर घर में कोई संभालने वाला है तो मत छुओ, और अगर तुम्हारे मन में दुविधा है तो मत छुओ, कोई बात नहीं है, मत छुओ। लेकिन जप अपना जो अपने अंदर चल रहा है, तुमको उंगली से जप कर सकते हो, करो। ध्यान को, जप को कहीं नहीं रोका गया हमारे यहाँ, कहीं नहीं रोका गया। और मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, मतलब जब मैं यंग थी तो शिवानंद स्वामी ऋषिकेश के जो हैं उनकी किताब पढ़ रही थी, तो उसमें क्योंकि मेरे मन में बहुत प्रश्न आता था क्यों मुझे रोक दे रहे हैं पांच दिन के लिए, तब मैंने वहां पढ़ा, उसमें भी एकदम स्पष्ट शिवानंद स्वामी ने लिखा है डिवाइन लाइफ सोसाइटी के कि मासिक भी होगा तो भी औरतें ध्यान कर सकती हैं, जप कर सकती हैं, कोई उनको रोक नहीं है। तो तब से मैंने पकड़ लिया, मैंने कहा ठीक है, कोई मंदिर वंदिर नहीं छूना ना, कोई बात नहीं, अच्छा है मेरे थोड़े से टाइम बच गया। <laughs> माला वाला नहीं, अपनी साइड में करो, ध्यान करेंगे बस। और बुक वुक छूने से कुछ नहीं होने वाला, कुछ अपवित्र होने वाला नहीं। तुम दुनिया घूम रहे हो, इतना ही अगर तुमको अपवित्री का लगा है तो तुम पति को भी मत छूना, बच्चों को भी मत छूना, किसी को भी मत छूना, मत जाओ फिर ऑफिस मत जाओ, क्यों सब पूरी दुनिया अपवित्र करके आ रहे हो? खाली भगवान के टाइम पे सारे आ जाते तुमको लॉजिकल बातें, इलॉजिकल है होती हैं जो। तो रीजनिंग जो दे रही हूँ यही है कि पीरियड्स के समय पर हार्मोनल चेंजेस होते हैं, माइंड एकदम तकलीफ में होता है, रोना वोना होता है, तो इसलिए उनको बोलते थे बाबा तेरे मन को पहले शांत कर, कोई बात नहीं है, तो एक जगह बैठ के भगवान का नाम ले और आराम कर। ये रूल था। बाकी कुछ उसके बाद इतनी जो ब्लाइंड ट्रेडिशंस डाल दिए ना, वो सही नहीं है। तो इसलिए मेरे पास कई बार सिख बैकग्राउंड के बहुत सारे स्टूडेंट्स आए हैं, विदेशी बैकग्राउंड से बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, उनके यहाँ तो कभी ये सब था ही नहीं, तो उनके मन में मैं बिल्कुल कोई ऐसा शक का बीज डालती भी नहीं हूँ। तुम्हें लगता है तुम्हारे यहाँ नहीं है, तुम शांति से कर सकते हो, करो। प्रॉब्लम कब होती है, जब हिंदू लोग आते हैं ना, तो उनके दिमाग में बहुत शक के बीज होते हैं, हम ऐसे कर देंगे तो पाप हो जाएगा, वैसे कर देंगे तो गलत हो जाएगा। कुछ गलत नहीं होगा, आप जहां बैठो भगवान का नाम लो। ये चीज याद रखो, किसी भी क्षण मृत्यु आ सकती है। अगर आपने प्रैक्टिस किया है सिंसियरली भगवान का नाम, तो मृत्यु के समय वो काम आएगा। बाकी ये सब जो ये करूँ वो करूँ वो करूँ वो करोगे तो फिर नहीं वो काम बनेगा, ठीक है। तो ये मेरी तरफ से यही आंसर है इसका। हर पल भगवान का नाम लो,